नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों, हम बात करेंगे दिनांक 16 जून बुधवार यानी गणेश जी देवता का वार। कैसा रहेगा यह दिन आज आपके लिए? मित्रों, आज आपको क्या क्या खुशखबरियां मिलेगी, आज आपका पारिवारिक जीवन कैसा रहेगा, आपका प्रेम संबंध कैसा रहेगा, आपका व्यापार, आपकी नौकरी के बारे में संपूर्ण जानकारियां हम देने वाले हैं। तो जो भी जातक सबसे पहले वीडियो को लाइक करेगा, कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिखेगा, गुरु जी का सीधा आशीर्वाद प्राप्त करेगा। तो मित्रों, बढ़ते हैं आपके आज के राशिफल की ओर। अनुभवी तथा जिम्मेदार लोगों के सानिध्य में रहने से आपको भी बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। कुछ दिन से चल रही भाग दौड़ की वजह से आज आप आराम और सुकून पाने के मूड में भी रहेंगे। मित्रों, कोई धार्मिक गतिविधि भी संभव है। परिवार क्रियाकलापों में भी अपना योगदान जरूर दे, अन्यथा परिजनों की नाराजगी का सामना करना पड़ सकता है। एवं किसी भी राजनीतिक गतिविधि का खुलेआम विरोध ना करें, आपको मानहानि हो सकती है। व्यवसायिक कार्यों में हिसाब किताब संबंधित पारदर्शिता रखना बहुत आवश्यक है। अपने टैक्स, लोन आदि से संबंधित फाइलें कंप्लीट रखें और जुआ सट्टा जैसे गलत कार्यों में रुचि लेने से नुकसान के अलावा कुछ हासिल नहीं होगा। दोस्तों, विवाहित जीवन सुखमय रहेगा। प्रेम संबंधों में गलत फहमियां उपज सकती है एवं शारीरिक रूप से आप कमजोर महसूस करेंगे। प्राकृतिक चीज़ों का अधिक से अधिक सेवन करें। कुछ समय प्रकृति के साथ भी व्यतीत करना उचित रहेगा। दोस्तों, आपका पूरा ध्यान अपने काम तथा आर्थिक गतिविधियों में केंद्रित रहेगा। परिजनों से सलाह लेना भी आपके लिए हितकारी रहेगा। अचानक ही किसी अपरिचित व्यक्ति से मुलाकात आपको एक नई दिशा भी सुझाएगी। संतान के करियर संबंधित किसी कार्य में रुकावट आ सकती है। इस समय उनका मनोबल बनाए रखना बहुत जरूरी है। एवं दोस्तों, बिना मतलब दूसरों की परेशानियों में ना उलझे, इससे खुद को ही नुकसान होगा। और बिजनेस में नए संपर्क आपके लिए फायदेमंद साबित होंगे। कर्मचारियों और सहयोगियों का भी उचित सहयोग आपके ऊपर बना रहेगा, परंतु अभी आय की स्थिति मध्यम ही रहेगी एवं ऑफिस में राजनीति से संबंधित खुद को अलग ही रखेंगे। व्यवस्था के बीच अपने वैवाहिक संबंधों तथा परिजनों के लिए भी समय अवश्य निकालें। और दोस्तों, प्रेम संबंधों में मधुरता रहेगी।
तनाव जैसी स्थिति से अपने को दूर रखें तथा सकारात्मक बने रहें। जी हाँ मित्रों, किसी संबंधी के आगमन से परिवार में खुशी भरा माहौल रहेगा तथा किसी समस्या का भी समाधान निकलेगा। गृह स्थिति बहुत ही अनुकूल है। घर से संबंधित लिया गया कोई महत्वपूर्ण फैसला भी उचित साबित हो सकता है, परंतु यह भी ध्यान रखें कि कभी-कभी अति आत्मविश्वास की वजह से बनते काम बिगड़ भी सकते हैं। अपने शब्दों पर भी नियंत्रण रखें। युवा वर्ग व्यर्थ के घूमने फिरने में अपना समय नष्ट करेंगे। दोस्तों, कार्य क्षेत्र में बदलाव संबंधित योजनाओं पर काम होगा। अपनी साझेदारी और काबिलियत से परिस्थितियों को समस्या का सामान्य बना लेंगे। कर्मचारियों के साथ उचित तालमेल बनाकर रखें, क्योंकि आपके लक्ष्य को सफल बनाने में उनका उचित सहयोग रहेगा। पति पत्नी आपस में चल रही छोटी मोटी बातों को नज़रअंदाज रखें और प्रेम संबंधों में मर्यादा रहना आवश्यक है। दोस्तों, मांसपेशियों का दर्द परेशान करेगा। व्यायाम और योग इसका मुख्य इलाज है। जी हाँ मित्रों, भाग्य का सितारा प्रबल है, परंतु कोई भी लक्ष्य हासिल करने के लिए गतिविधियों में सलीका रखना भी जरूरी है। हालांकि घर से संबंधित जिम्मेदारियों को आप बहुत ही संजीदगी और गंभीरता से निभाएंगे। अचानक ही कुछ ऐसा खर्चा सामने आ सकता है कि जिसमें कटौती करना संभव नहीं होगा। इस समय धैर्य रखना ही उचित है। अपनी उपलब्धियों को दूसरों के सामने ज़्यादा बखान ना करें, इससे धोखा मिल सकता है। और कार्य क्षेत्र में पिछले कुछ समय से चल रही रुकावटें आज दूर होगी। कोई नया प्रयोग करने में भी आपकी रुचि रहेगी एवं नौकरी पेशा लोगों को अपने ऑफिस के डिपार्टमेंट में कुछ बदलाव मिलने की संभावना है। पति पत्नी एक दूसरे की भावनाओं का सम्मान करेंगे, इससे दाम्पत्य जीवन में मधुरता आएगी और प्रेम संबंध सुखद बने रहेंगे। दोस्तों, जिसकी वजह से आपकी व्यवस्थित दिनचर्या और खान-पान को उचित बनाए रखना यही है। जी हाँ, पिछले कुछ समय से चल रही अस्वस्थता में आज कुछ सुधार होगा और आप भरपूर एनर्जी महसूस करेंगे। परिवार से जुड़े कुछ महत्वपूर्ण फैसले लेने पड़ सकते हैं, परंतु ये फैसले सकारात्मक ही रहेंगे।
दोस्तों, आपका पूरा दिन व्यस्त रहेगा, इसकी वजह से थकान और थोड़ा चिड़चिड़ापन महसूस कर सकते हैं। ज़्यादा जिम्मेदारी को अभी अपने ऊपर ना लें। जी हाँ दोस्तों, क्षमता के अनुसार ही कार्यों को निपटाएं और विद्यार्थी व्यर्थ की बातों में समय नष्ट ना करें। किसी व्यवसायिक कार्य में रुकावटें आने पर राजनीतिक संपर्कों का सहयोग लेना उचित रहेगा। हालांकि सहयोगियों तथा कर्मचारियों का सहयोग बना रहेगा, परंतु अब सोशल मीडिया और पब्लिक रिलेशन को मेंटेन करके रखें। परिवार में प्रेमपूर्ण और खुशनुमा वातावरण रहेगा। प्रेमी प्रेमिका को मुलाकात का अवसर मिलेगा। अभी स्वास्थ्य के प्रति लापरवाह करना उचित नहीं है। नियमित रूप से दवाइयाँ लेते रहें तथा आराम भी जरूरी है। दोस्तों, वित्तीय स्थिति में कुछ सुधार आएगा। रुका हुआ या उधार दिया हुआ पैसा वापस मिल जाने से राहत मिलेगी। गिले शिकवे दूर करने के लिए समय अनुकूल है। युवाओं को नौकरी से संबंधित किसी इंटरव्यू आदि में सफलता मिलने के योग बन रहे हैं। जी हाँ मित्रों, व्यवसाय में वर्तमान परिस्थितियों का प्रभाव रहेगा। इस समय व्यवसाय को गति देने के लिए कुछ निवेश करने की भी जरूरत पड़ सकती है और नौकरी पेशा लोगों को उच्च अधिकारियों की नाराजगी सहन करनी पड़ सकती है, इसलिए अपने काम पर ध्यान दें। घर में छोटी सी बात पर अकारण ही तनाव उत्पन्न हो सकता है। इन व्यर्थ की बातों को नज़रअंदाज करें तथा क्रोध करने से बचें। घर में उचित सामंजस्य बनाए रखने के लिए वरिष्ठ सदस्यों का बेहतर योगदान रहेगा। एवं दोस्तों, कुछ दिनों से चल रही व्यवस्था दिनचर्या से सुकून और राहत पाने के लिए भी कुछ समय आध्यात्म में और मनोकूल गतिविधियों में भी जरूर व्यतीत करेंगे। तो मित्रों, आज का हमारा यह राशिफल यहीं पर समाप्त होता है। अगर आपको हमारी यह वीडियो अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। वीडियो को लाइक करने के बाद कमेंट बॉक्स में जय माता दी लिख दीजिएगा। माता रानी आपकी हर मनोकामना पूर्ण करेंगे। और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो वह जो स्क्रीन पर लाल बटन दिखाई दे रहा है उसे दबा दीजिएगा व पास में वह घंटे भी दबाकर हमसे अभी जुड़ जाइएगा।